जलमंडल। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत भाग जल तथा उनतीस प्रतिशत भाग स्थल है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। इसमें महासागर एवं नदियाँ, झीलें, हिम नदियाँ, भूमिगत जल तथा वायुमंडल की जलवाष्प सभी सम्मिलित हैं। इस पृष्ठ पर एक चित्र दर्शाया गया है, जिसमें तुलनात्मक रूप से महासागरीय जल का प्रतिशत दर्शाया गया है, जो कि सत्तानवे दशमलव पाँच प्रतिशत है। वहीं अलवण जल या मीठे जल का प्रतिशत दर्शाया गया है, जो कि कुल जल का मात्र दो दशमलव पाँच प्रतिशत है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का सत्तानवे प्रतिशत से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है एवं वह इतना अधिक खारा होता है कि मानव के उपयोग में नहीं आ सकता है। पृष्ठ संख्या 35। शेष जल का बहुत बड़ा भाग बर्फ की परतों एवं हिम नदियों तथा भूमिगत जल के रूप में पाया जाता है। जल का बहुत कम भाग अलवण जल के रूप में पाया जाता है, जो मनुष्य के इस्तेमाल में आता है। यही कारण है कि नीले ग्रह में रहने के बावजूद हम पानी की कमी महसूस करते हैं।
इस पृष्ठ पर चित्र पाँच दशमलव तीन दर्शाया गया है। यहाँ पर महाद्वीपों के तुलनात्मक आकार को वर्गों के माध्यम से दर्शाया गया है। चित्र पाँच दशमलव तीन में दिए गए वर्गों को गिनिए एवं निम्नलिखित के उत्तर दीजिए। क, सबसे बड़े महाद्वीप का नाम लिखिए। ख, कौन बड़ा है, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया? महासागर। महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं। ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। तरंगें, ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएँ महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियाँ हैं। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पाँच महासागर प्रमुख हैं। प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर तथा आर्कटिक महासागर। इनको भी चित्र पाँच दशमलव एक में दर्शाया गया है। पृष्ठ संख्या 36 प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है।
यह पृथ्वी के एक तिहाई भाग पर फैला है। पृथ्वी का सबसे गहरा भाग मैरियाना गर्त प्रशांत महासागर में ही स्थित है। प्रशांत महासागर लगभग वृत्ताकार है। एशिया, ऑस्ट्रेलिया, उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका इसके चारों ओर स्थित हैं। चित्र पांच दशमलव एक को देखिए तथा प्रशांत महासागर के चारों ओर इन महाद्वीपों की स्थिति का पता लगाइए। अटलांटिक महासागर विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। यह अंग्रेजी भाषा के एस अक्षर के आकार का है। इसके पश्चिमी किनारे पर उत्तर एवं दक्षिण अमेरिका है तथा पूर्वी किनारे पर यूरोप एवं अफ्रीका। अटलांटिक महासागर की तटरेखा बहुत अधिक दंतुरित है। यह अनियमित एवं दंतुरित तटरेखा प्राकृतिक पोताश्रयों एवं पत्तनों के लिए आदर्श स्थिति है। व्यापार की दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। हिंद महासागर ही एक ऐसा महासागर है जिसका नाम किसी देश के नाम पर यानी भारत के नाम पर रखा गया है। यह महासागर लगभग त्रिभुजाकार है। इसके उत्तर में एशिया, पश्चिम में अफ्रीका।
तथा पूर्व में ऑस्ट्रेलिया स्थित हैं। दक्षिणी महासागर अंटार्कटिका महाद्वीप को चारों ओर से घेरता है। यह अंटार्कटिका महाद्वीप से उत्तर की ओर 60 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक फैला हुआ है। आर्कटिक महासागर उत्तर ध्रुव वृत्त में स्थित है तथा यह उत्तर ध्रुव के चारों ओर फैला है। यह प्रशांत महासागर से छिछले जल वाले एक सकरे भाग से जुड़ा है, जिसे बेरिंग जलसंधि के नाम से जाना जाता है। यह उत्तर अमेरिका के उत्तरी तटों तथा यूरेशिया से घिरा है। इस पृष्ठ पर एक चित्र में डबलिन तथा बेलफास्ट के आसपास दंतुरित तटरेखा को दर्शाया गया है। वायुमंडल। हमारी पृथ्वी चारों ओर से गैस की एक परत से घिरी हुई है, जिसे वायुमंडल कहा जाता है। वायु की यह पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एवं अटूट भाग है। यह हमें ऐसी वायु प्रदान करती है जिससे हम लोग सांस लेते हैं। यह वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है।
वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। वायुमंडल को उसके घटकों, तापमान तथा अन्य के आधार पर पाँच परतों में बांटा जाता है। इन परतों को पृथ्वी की सतह से शुरू करते हुए क्षोभमंडल, समताप मंडल, मध्यमंडल, आयन मंडल तथा बहिर्मंडल कहा जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र पाँच दशमलव चार में वायुमंडल की विभिन्न परतों को दर्शाया गया है। साथ ही यह भी दर्शाया गया है कि किस प्रकार क्षोभ मंडल में वायुयान और हवा के गुब्बारे उड़ते हैं। समताप मंडल और मध्य मंडल के बीच में हमें उल्कापिंड जलते हुए नजर आ सकते हैं। इसी प्रकार आयन मंडल या मध्य मंडल के बीच में रॉकेट, मिसाइल इत्यादि उड़ते हैं।
तथा सबसे बाहर बहिर्मंडल और आयन मंडल के बीच में उपग्रह भ्रमण करते हैं। पृष्ठ संख्या सैंतीस। वायुमंडल मुख्यतः ऑक्सीजन एवं नाइट्रोजन का बना है, जो कि साफ़ तथा शुष्क हवा का निन्यानवे प्रतिशत भाग है। आयतन के अनुसार नाइट्रोजन 78 प्रतिशत, ऑक्सीजन 21 प्रतिशत तथा दूसरी गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन इत्यादि की मात्रा एक प्रतिशत है। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए आवश्यक है, जबकि नाइट्रोजन प्राणियों की वृद्धि के लिए आवश्यक है। कार्बन डाइऑक्साइड यद्यपि बहुत कम मात्रा में है, लेकिन यह पृथ्वी के द्वारा छोड़ी गई ऊष्मा को अवशोषित करती है, जिससे पृथ्वी गर्म रहती है। ऊंचाई के साथ वायुमंडल के घनत्व में भिन्नता आती है। यह घनत्व समुद्री तल पर सबसे अधिक होता है तथा जैसे-जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, यह तेज़ी के साथ घटता जाता है। आप जानते हैं कि पहाड़ों पर पर्वतारोहियों को हवा के घनत्व में कमी होने के कारण सांस लेने में कठिनाई होती है।
ऊंचाई पर सांस लेने के लिए उन्हें अपने साथ ऑक्सीजन सिलेंडर लेकर जाना पड़ता है। जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं, तापमान भी घटता जाता है। इस पृष्ठ पर चित्र पांच दशमलव छह दिया गया है, जिसमें जैव मंडल दिखाया गया है। चित्र में दिखाया गया है कि किस प्रकार सभी जीव जंतु एक दूसरे पर आश्रित हैं। पहाड़ों पर गिरी हुई बर्फ पिघलकर पानी बनती है और वो नदी का रूप लेकर फिर बाद में समुद्र से जा मिलती है। इस नदी में कई जलीय जीव रहते हैं। उसके पश्चात सूर्य की गर्मी से समुद्र में पानी भाप बनकर उड़ता है तथा बादलों का रूप ले लेता है। ये बादल हवा द्वारा फिर ठंडे स्थान की ओर चल पड़ते हैं तथा रास्ते में ये संघनित होकर के वर्षा का रूप लेकर धरती पर बरस जाते हैं। पृष्ठ अड़तीस। वायुमंडल पृथ्वी पर दबाव डालता है। यह एक स्थान से दूसरे स्थान पर अलग-अलग होता है। कुछ क्षेत्रों में हमें अधिक दाब महसूस होता है, जबकि कुछ क्षेत्रों में कम। वायु उच्च दाब से निम्न दाब की ओर बहती है। गतिशील वायु को पवन कहा जाता है।